आप सभी को मेरा नमस्कार। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि वर्तमान में Nipun Bharat Mission के अंतर्गत 22 सप्ताह की कार्य योजना संचालित है, जिसमें ट्रैकर हमें भरने हैं। ये ट्रैकर क्या हैं और कितने प्रकार के हैं, इन पर कैसे कार्य किया जाएगा और कौन से ट्रैकर पर कौन कार्य करेगा, इस विषय में आज हम इस वीडियो में विस्तार से चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं कि ट्रैकर क्या है। ट्रैकर एक प्रकार का टूल है जिसके माध्यम से हम यह जान सकेंगे कि हम किस सप्ताह के कौन से दिन तक कार्य कर चुके हैं। इसी प्रकार से कोई भी अधिकारी जो हमारे विद्यालयों में निरीक्षण या अनुश्रवण के लिए आएंगे, वो भी हमारे ट्रैकर देखकर ये जान लेंगे कि हम कितने सप्ताह के कितने दिन तक का कार्य अपने बच्चों को करवा चुके हैं। आइए अब हम इस इनके बारे में विस्तार से जानते हैं। ट्रैकर तीन प्रकार के हैं, जिनमें पहला ट्रैकर है varshiktracker. यह ट्रैकर आधारशिला शिक्षक संदर्शिका के स्टार्टिंग में दिए गए हैं। ये ट्रैकर शिक्षक साथी के द्वारा प्रतिदिन भरे जाएंगे। दूसरा ट्रैकर है साप्ताहिक तथा savdhikaaklantracker. इनको भी शिक्षकों के द्वारा ही भरा जाएगा और ये ट्रैकर आधारशिला शिक्षक संदर्शिका के अंत में दिए गए हैं। तीसरे प्रकार का ट्रैकर है कार्य पुस्तिका ट्रैकर। इस ट्रैकर को बच्चे शिक्षक के मार्गदर्शन में प्रतिदिन भरेंगे और यह ट्रैकर बच्चों की कार्य पुस्तिका में दिए गए हैं। इन ट्रैकर्स को किस प्रकार से और कब कब भरना है, इसके बारे में अब हम विस्तार से चर्चा करते हैं। स्क्रीन पर हमें इस समय भाषा के varshiktracker दिखाई दे रहे हैं। varshiktracker अर्थात जिन्हें हमें वर्ष भर भरना है, पूरे सत्र के दौरान प्रतिदिन इनको हमें भरना है। सबसे ऊपर साप्ताहिक ट्रैकर दिखाई दे रहे हैं और उसके नीचे सावधिक ट्रैकर का नमूना दिया गया है। इसके नीचे सप्ताह एक से सप्ताह बाईस तक के प्रतिदिन के ट्रैकर दिए गए हैं। इनको हमें प्रतिदिन शिक्षण योजना पर सारा कार्य पूर्ण करने के पश्चात सही का निशान लगाना है। मान लीजिए सप्ताह एक के पहले दिन का मैंने आज कार्य पूरा कर लिया है, तो मैं सप्ताह एक के पहले दिन के ट्रैकर पर।
पर सही का निशान लगा दूँगी। इसके बाद दूसरे दिन का कार्य पूरा करने के पश्चात दूसरे दिन के ट्रैकर पर, तीसरे दिन का कार्य पूरा करने के पश्चात तीसरे दिन के ट्रैकर पर सही का निशान लगा दूँगी। इसी प्रकार से प्रतिदिन का ट्रैकर हम भरते जाएँगे। इससे हमें यह पता चलता रहेगा कि हम कितने सप्ताह के कितने दिन तक का कार्य बच्चों को करा चुके हैं। साथ ही हमारे विद्यालय में कोई भी एआरपी या कोई भी अधिकारी अनुश्रवण के लिए या निरीक्षण के लिए आते हैं तो वे भी हमारी आधारशिला शिक्षक संदर्शिका को देखकर यह जान जाएँगे कि हम बच्चों को कौन से सप्ताह के कितने दिन तक का कार्य करा चुके हैं। सप्ताह एक से आठ तक के ट्रैकर हम इसी प्रकार से भरेंगे। इसके बाद हम नौवें सप्ताह की बात करते हैं, क्योंकि भाषा में हमें नौवें और अठारहवें सप्ताह में सावधिक आकलन करना है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि नौवें और अठारहवें सप्ताह में तेरह ट्रैकर दिए गए हैं, क्योंकि जहाँ पर बच्चे अधिक हैं या मान लीजिए किसी विद्यालय में एक सप्ताह में सावधिक आकलन का कार्य पूरा नहीं हो पाया तो वहाँ पर उसके लिए दो सप्ताह का प्रयोग भी हम लोग कर सकते हैं। इसमें पहले दो दिन गुरु और शिष्य का आइकन दिया गया है। इसका तात्पर्य है कि सप्ताह नौ और सप्ताह अठारह के पहले दो दिन सावधिक आकलन का कार्य किया जाएगा और तीसरे दिन खाली सर्कल है, इसमें इसका तात्पर्य है कि तीसरे दिन शिक्षक सावधिक आकलन करने के पश्चात बच्चों के समूह बनाकर उन पर आगे हमें कैसे कार्य करना है उसकी कार्य योजना बनाएँगे और फिर दिवस चार से लेकर दिवस तेरह तक रेमेडियल टीचिंग और सावधिक पुनरावृत्ति पर कार्य किया जाएगा। इसमें भी प्रतिदिन का कार्य पूर्ण करने के
पश्चात एक एक दिन के ट्रैकर पर अर्थात प्रतिदिन एक एक ट्रैकर पर हम सही का निशान लगाते जाएँगे और इस प्रकार से हम भाषा के वार्षिक ट्रैकर भर देंगे। ये हैं हमारे गणित के वार्षिक ट्रैकर। ये भी लगभग भाषा के वार्षिक ट्रैकर के समान ही हैं। प्रत्येक सप्ताह के आगे दिए गए हैं, जिनमें हमें प्रतिदिन का कार्य पूर्ण करने के पश्चात सही का निशान लगाना है।
छः छः ट्रैकर।
गणित और भाषा में अंतर इतना है कि भाषा में हमें नौवें और अठारहवें सप्ताह में सावधिक आकलन करना है, जबकि गणित में ग्यारहवें और बाईसवें सप्ताह में सावधिक आकलन किया जाएगा। तो इसलिए यहाँ पर सावधिक आकलन के ट्रैकर ग्यारहवें और बाईसवें सप्ताह में दिए गए हैं। साथ ही भाषा में सावधिक आकलन ट्रैकर के सामने
तेरह तेरह ट्रैकर दिए गए थे, जबकि गणित में दस ट्रैकर दिए गए हैं।
क्योंकि गणित में दस सावधिक आकलन प्रपत्र दिए गए हैं, प्रत्येक दिन का सावधिक आकलन प्रपत्र पूरा करने के पश्चात हम प्रतिदिन
एक ट्रैकर पर।
टिक का सही का निशान लगा देंगे। बाकी हमें गणित के वार्षिक ट्रैकर भी भाषा के वार्षिक ट्रैकर के भांति ही पूरे करने हैं। अब हम बात करेंगे कि हमें भाषा और गणित में साप्ताहिक आकलन ट्रैकर किस प्रकार से भरने हैं। इस समय स्क्रीन पर हमें भाषा और गणित दोनों विषयों के साप्ताहिक आकलन ट्रैकर दिखाई दे रहे हैं। दाईं ओर गणित के आकलन, साप्ताहिक आकलन ट्रैकर दिए गए हैं और बाईं ओर भाषा के साप्ताहिक आकलन ट्रैकर दिए गए हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं भाषा के साप्ताहिक आकलन ट्रैकर को भरने के विषय में। यहाँ पर आप देखिए, सबसे पहले अनुक्रमांक का हमें कॉलम दिखाई दे रहा है, तो इसमें हम बच्चों के अनुक्रमांक भर देंगे। दूसरे कॉलम में बच्चों के नाम हम अंकित कर देंगे। इसके बाद हम देखते हैं कि एक एक सप्ताह के दो दो कॉलम भाषा के साप्ताहिक आकलन में दिए गए हैं। पहले कॉलम में डिकोडिंग का आइकन बना हुआ है और दूसरे कॉलम में मौखिक भाषा विकास का आइकन बना हुआ है। इसका तात्पर्य यह है कि जब हम डिकोडिंग संबंधित आकलन करेंगे तो उसमें बच्चे के द्वारा प्राप्त किए गए अंकों को हम डिकोडिंग वाले कॉलम में अंकित करेंगे। हम बारी बारी से सभी बच्चों के अंक इसमें दर्ज करेंगे और जिस बच्चे के अंक 50 प्रतिशत से कम हैं उस बच्चे के अंकों पर हम सर्कल बना देंगे और जिस बच्चे के अंक 50 प्रतिशत या उससे अधिक हैं उसके नाम के सामने हम केवल उसके अंक लिखेंगे। दूसरा कॉलम है मौखिक भाषा विकास का। मौखिक भाषा विकास का आकलन करने के पश्चात उस सप्ताह में कराई गई मौखिक भाषा विकास संबंधी लक्षित दक्षताओं को जो बच्चे प्राप्त कर चुके हैं उनके नाम के सामने हम सही का निशान लगा देंगे और जिन बच्चों ने वह दक्षता प्राप्त नहीं की है उनके सामने हम डैश का निशान लगा देंगे। इस प्रकार से हम प्रत्येक सप्ताह का साप्ताहिक आकलन करने के पश्चात इस ट्रैकर को भरेंगे। यहाँ पर एक महत्वपूर्ण बात और बताना चाहूँगी कि भाषा के साप्ताहिक आकलन ट्रैकर में आपको दाईं ओर यहाँ पर एक टिप्पणी का कॉलम भी मिलेगा, जिसमें कि किसी भी बच्चे के साथ कोई भी समस्या है कि बच्चा बहुत समय से विद्यालय नहीं आ रहा है या क्या कारण है कि वह सही तरह से नहीं सीख पा रहा है, सही तरह से वह कक्षा में परफॉर्म नहीं कर पा रहा है, उस कारण विशेष को हम टिप्पणी वाले कॉलम में दर्ज कर लेंगे, ताकि हमें पता रहे कि कौन सा बच्चा हमारा किस कारण से प्रभावित हो रहा है। अब हम बात करते हैं गणित के साप्ताहिक आकलन ट्रैकर की। ये गणित के साप्ताहिक आकलन ट्रैकर में भी पहला कॉलम भाषा के ट्रैकर की तरह ही अनुक्रमांक का और दूसरा कॉलम बच्चे के नाम के लिए दिया गया है। इन भाषा और गणित के ट्रैकर में अंतर यह है कि भाषा के ट्रैकर में प्रत्येक सप्ताह दो कॉलम दिए गए हैं, जबकि गणित के साप्ताहिक आकलन ट्रैकर में हर सप्ताह में एक ही कॉलम हमें भरना।
भाषा के साप्ताहिक आकलन ट्रैकर में हमें बच्चों के द्वारा प्राप्त अंकों को उनके नाम के सामने अंकित करना है, जबकि गणित के साप्ताहिक आकलन ट्रैकर में बच्चों के साप्ताहिक आकलन में प्राप्त अंकों को दर्ज ना करके उनके जो समूह बनाए जाएंगे ए और बी, अर्थात एक तरह से उनके ग्रेड भी हम कह सकते हैं, उनको यहाँ पर बच्चे के नाम के सामने दर्ज कर दिया जाएगा। अर्थात जिस बच्चे के 50% से कम अंक हैं उसके नाम के समक्ष ए, और जिस बच्चे ने 50% या उससे अधिक अंक प्राप्त किए हैं उस बच्चे के नाम के समक्ष बी अंकित कर दिया जाएगा। इस प्रकार से भाषा और गणित के साप्ताहिक आकलन ट्रैकर हमारे द्वारा भरे जाने हैं। अब हम बात करेंगे भाषा और गणित के सावधिक आकलन ट्रैकर के विषय में। यहाँ पर हमें दाईं ओर गणित के और बाईं ओर भाषा के सावधिक आकलन ट्रैकर दिखाई दे रहे हैं। भाषा के सावधिक आकलन ट्रैकर भाषा के साप्ताहिक आकलन ट्रैकर के जैसे ही हैं, इन दोनों में कोई अंतर नहीं है। जिस प्रकार हमने भाषा का साप्ताहिक आकलन ट्रैकर भरा था, उसी प्रकार से हम भाषा में सावधिक आकलन ट्रैकर भी भरेंगे। पहले बच्चे का रोल नंबर, बच्चे का नाम, फिर डिकोडिंग संबंधित आकलन में बच्चे ने जो अंक प्राप्त किए हैं उनको हम दर्ज करेंगे। 50% से कम प्राप्त करने वाले बच्चों के अंकों पर हम गोला लगा देंगे और 50% या उससे अधिक अंक प्राप्त करने वाले बच्चे के अंक हम केवल
अंक लिख देंगे, उन पर कोई गोला नहीं लगाया जाएगा। मौखिक भाषा विकास संबंधित आकलन में जिन बच्चों ने लक्षित दक्षता प्राप्त कर ली है उनके नाम के सामने सही का निशान और जिन बच्चों ने लक्षित दक्षता प्राप्त नहीं की है उनके नाम के समक्ष हम डैश का निशान लगा देंगे। और साथ में टिप्पणी का कॉलम दिया गया है, इसमें यदि बच्चे विशेष से संबंधित कोई टिप्पणी हम लिखना चाहें तो उसके लिए भी यहाँ पर स्थान दिया गया है। गणित का सावधिक आकलन ट्रैकर भाषा के आकलन ट्रैकर से थोड़ा भिन्न है। पहले दो कॉलम तो अनुक्रमांक और बच्चे के नाम के ही हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि यहाँ पर दस ट्रैकर दिए गए हैं, क्योंकि हमने देखा था कि सावधिक आकलन के लिए गणित में दस सावधिक आकलन प्रपत्र दिए गए हैं। तो हम प्रतिदिन एक सावधिक आकलन प्रपत्र बच्चों से भरवाएंगे और उसमें प्राप्त अंकों के आधार पर हम बच्चों के ए और बी समूह का निर्धारण करेंगे और उन ए और बी को ही ग्रेड के रूप में बच्चों के नाम के सामने वाले कॉलम में हम दर्ज कर देंगे। इस प्रकार दस दिन तक हम सावधिक आकलन ट्रैकर गणित का भरेंगे। ये हैं भाषा और गणित के कार्य पुस्तिका ट्रैकर, जो कि बच्चों की कार्य पुस्तिकाओं में दिए गए हैं। इन ट्रैकर को बच्चे के द्वारा प्रतिदिन शिक्षक के मार्गदर्शन में भरा जाएगा। बच्चा प्रतिदिन एक कार्यपत्रक पूर्ण करेगा और उस कार्यपत्रक को पूर्ण करने के पश्चात उस दिन के ट्रैकर में सही का निशान लगा देगा। भाषा और गणित दोनों में ही प्रत्येक सप्ताह सात सात कार्यपत्रकों पर बच्चों के द्वारा कार्य किया जाना है। एक एक कार्यपत्रक प्रतिदिन और जो सातवां कार्यपत्रक है वह है गृह कार्य का, जिसको बच्चों से घर से करके लाना है। तो जैसे जैसे बच्चे इन कार्यपत्रकों को पूर्ण करते जाएंगे उस दिन के कार्यपत्रक पुस्तिका ट्रैकर में उनके द्वारा निशान लगा दिया जाएगा। इस प्रकार से ये हमारे तीनों प्रकार के ट्रैकर, वार्षिक, साप्ताहिक, सावधिक और कार्य पुस्तिका ट्रैकर यहाँ पर पूर्ण होते हैं। आशा है आपको ये अच्छी तरह से समझ में आ गए होंगे। यदि कहीं मेरे से कोई त्रुटि हुई है तो उसके लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूँ। और यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो कृपया मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और वीडियो को आगे फॉरवर्ड करें। धन्यवाद।